Hello students, you are welcome in my English YouTube class. I am going to teach you preposition sins and for. Sins and for preposition में आपको पढ़ाने जा रहा हम. Okay, so what is the meaning of sins and for? Sins और for का क्या meaning है? And how we use them in sentences. हम इनको कैसे sentence में यूजे करते हैं? Okay, so this is really very interesting video. Very useful video for all of you. Watch it and learn use of sins and for. Sins and for का use सीगे. Okay, since. Sins का मतलब होता है, say. येदी कोई कारी किसी समय से हो रहा है. Any action is going on from a definite time. येदी कोई कारी किसी निश्चित समय से हो रहा है, तो उस समय से पहले sins यूजे होता है. जैसे मैं कहूं, 훈んと Monday का मतलब समय से, since 2 o'clock के 2 बज़े से, since 2010 2010 का मतलु 2010 से कोई कारी हो रहा है, since Monday का मतलो मंडे से कोई कारी हो रहा है, since 2 o'clock का मतलो दो बज़े से कोई कारी हो रहा है, जैसे कमला has been sleeping since two o'clock कमला दो बज़े सो रही है they have been living here since 2010 they have been living here living में से रह रहे हैं they have been living here में यहां रहे हैं since 2010 2010 से they have been reading this book since Monday they have been reading this book since Monday वे इस बुक को मंडे से पढ़ रहे हैं since Monday, since two o'clock, since 2010 इसका मतलब कोई कारिये दो बज़े से या मंडे से या 2010 से हो रहा है कोई कारिये किसी समय से हो रहा है उस समय को बताएं कोई कारिये किसी समय से हो रहा है उस समय को बताएं तो ये समय कि Monday से, दो बजे से, 2010 से, तो किस टाइम से पहले सिंस यूज होगा Okay, सिंस का यूज किसी समय से पहले होता है ये दिब बताएं कि किसी समय से कोई कारी हो रहा है तो उस समय से पहले सिंस और पॉर यूज होता है Okay, next for, for is used before the period of time For का मतलब ये से होता है लेकिन ये period of time से पहले यूज होता है किसी समय के period से पहले कोई समय है, period है उसके लिए for यूज होता है जैसे for two hours, दो गंडों से for ten hours, दस गंडों से for three weeks, तील सब्ताओं से for two months, दो महिनों से for three years, तीन वर्सों से for ten years, दस वर्सों से तो ten years ये period है two months, ये period है two hours, ये period है two o'clock आए, तो ये point of time से पहले सिंस चुज होता है two o'clock, दो बजे two hours, दो गंडे ये period है दो गंडे, दो महिने, दो वर्स, दस वर्स these are the period of time ये समय की period है और उनसे पहले for use होता है जिसे for ten years, दस वर्सों से for two years, दो वर्सों से for two weeks से दो सफताओं से for ten minutes से दस minutes से period of time से पहले for use होता है point of time से पहले since use होता है here are examples यहां उदार ने देखो they have been waiting, वे wait कर रहे है have been waiting का मतलब किसी समय से wait कर रहे है they have been waiting, वे wait कर रहे है since two o'clock दो बजे से यहांने wait करने का कारिया दो बजे शुरू हुआ था दो बजे हैं उस समय से wait कर रहे है तो दो बजे से पहले since use होगा since two o'clock दो बजे से since morning सुबह से since evening स्याम से तो since का use है definite time निश्चित समय से पहले हो जाता है यदि उस समय से कारिया शुरू हुआ है तो two o'clock से पहले eight भी use होता है लेकिन since two o'clock का मतलब होता है दो बजे से हो रहे कारिया ओके अगला sentence देखो since two o'clock since monday से दो बजे से अगला I have known him मैं उसे जान चुका हूँ I have known him for two years से दो वर्सों से अब दो वर्स पीरिड है यहां से लेकर दो वर्स दो वर्सों से जान चुका है I have known him ten years दस वर्सों से जान चुका हूँ I have known him since childhood बच्पन से जान चुका हूँ बच्पन पीरिड नहीं है since childhood बच्पन से since 2010 2010 से but for ten years दस वर्सों से, फॉर टू मन्स से, दो महिनों से, तो देखो यह डिफरेंस है, सिंस और पॉर का, पीरिड से पहले पॉर यूज़ होता है, पॉइंट टाइम से पहले सिंस यूज़ होता है, ओके, सिंस यह से बनी लिवइंग, सिंस बनी लिवइंग, वहरा है, सिंस टू थू थाव Jul से, सिंस टू थाव जंटेन दू अहजार Спालाइबस से सिंस यह डीफिनेट टैम से पहले से वाता है, यह अधे उस समय से कारी हो रहा है तो ऑके कंमला यहां ठैरी है यह यहां फोर्टू मंथ से दो महिनों तक तो दो मैने पीरिड है दो महिने दो वर्स दस वर्स दो गटे दस दमिनट दीजा दपीरिड उगुँट टाइम ये period of time है और period of time से पहले हमेशा ही four use होता है four two hours, four ten hours, four thirty hours, four ten months, four nine months, four ten years, four six hours, second day तो four का use हमेशा period of time से पहले होता है समय के अंतराल से पहले होता है और since हमेशा point of time बताता है कि इस समय से दो बजे से, मंडे से, सुबह से, 2010 से point of time को को बताता है since और period of time को बताता है four यानि four के बाद period of time हैगा समय का period हैगा 10 वर्स, 2 गंटे, 2 महिने, 10 महिने और since हमेशा point बताता है कि इस समय से हो रहा है और four period बताता है so this is the difference between since and four या since और four के बीच अंतर है कि since का use point of time से पहले होता है और four का use since का use point of time से पहले होता है और four का use period of time से पहले होता है ठीक है so thank you for watching this is really very helpful in learning the English grammar okay if you haven't subscribed my channel please subscribe and also share and like it thank you